गुड मॉरिंग चिल्रेन, वेलकम यौल टू लेसन शिक्स, आप सबको पार्चे में स्वागत है, बच्चों ये कौन सा चित्र आपको दिखाई दे रहा बच्चों, ये कौन सा चित्र है, चंदा मामा है ना, ये चांद का चित्र है, देखो कितना सुन्दर दिख रहा है, है देखो कितना सिक्षि के समद में, आज हमारा पार्चे का नाम है, चांद से तोड़ी सी गप्पे, तो क्या है बच्चों, चांद से तोड़ी सी गप्पे, ये कविता है, और इसके कविता के कविष शमशेर बहादूर सिंघ है, तो क्यों है आपकेजificant के कविषण शिवजी का चित्र है तो देखिये चांद इनके सिर पर हमेशा होता है है ना अर्दाकार का देखो इसके क्योंकि चांद के समझ में कई कहानिया है क्योंकि वह भीमा उनको शाप स्विमुत करने के लिए वह शाक्षा शिवजी के पास जाते है और शिवजी को चांद के उपर रखते हैं तो इसलिए हम देखते हैं कभी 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 भी शिवा जी का फोटो बन विल सी लौर्ड शिवा वाट विल वी दियार अनी सेड एक तरफ से गंगा मैया होती है तो दूसरे तरफ से चांद का चित्र उनके पास हमेशा उनके सर के उपर होता है है ना देखे दिख्रा यही ने कोई भी चित्र देखो तो चांद उनका सर पर होता है तो यह बच्चों यह तो पुराने युग से चांद भी एक भगवान के रूपी है है ना तो जैसे सूर्य भगवान है उसी तरह चंदर भगवान भी है तो इनके बारे में अनेक कहानिया भी प्रचलित है इसके अलावा भगवान राम जब चोटे थे उनकोंने चांद को देखा तो उनकों चांद चाहिए करके अपनी मात ऐसे जिद की तब उनके चांद तो हमें कोई पकड़ सकते हैं क्या इतना लाको किलो मीटर दूर होता है वो तो उसने उनकी माने क्या क्या शाक्षात चंद कहानिया हैं तो देखें मानव पहले कोशिश किया कि चांद के उपर जाए तो पहले हूँ वास फर्स्ट मैं तो लैंड ऑन दा मून वास नील आमस्ट्रॉंग इजिंट तो देखें चांद के उपर जाने के लिए मानव ने अनेक प्रेतन किये और उपगरह भी बेजे थे तो इसी तरह मानव आज कल देखें भारत के समद में कौन है पहला जाने वाला राकेश शर्मा जी इंडियान तू लैंड अन्ड ऑन दा मून है ना है कि ने देखें बारत हमारा जो जंडा फैरा हुआ है वो हमारा भारत देश का है कितना गर्व की बात है कि हमारे बारत की तरह से ही तरह से भी तो पहला अदमी जो चंदरमा के उपर जा बेटे उसी तरह आवरतों में देखा जाए तो ये कौन सा पिक्चर है बच्चों कलपना चावला इन्होंने लिए औरतों के तलिविन इसी फ्रम विमें साइड शी वास्ट विमें तो गोंट देखें करना है कि बन्यौत चंदरमा के शंदरमी उस विमें नहीं है बन्यौत विमेंस राफ वो लहरे इतने उमंग वो उपर नीचे गिरते हैं कि पौरिमा के देन क्यूंकि जो लाइट की रोशनी से अट्राक्ट होते हैं ऐसा कहना है तो इसलिए अब कहते हैं कि पूर्णुमा के रात को समझर पर कोई नहीं जाना चाहिए क्यूंकि जो लहरे होती है इतने उंचे नीचे होते हैं देखो बचो आज का जमाने में बतियां आगया लाइट वे अरह राइट वे अरह बहुत लोग कहा पड़ते थे चांदनी की रोशनी में पड़ते थे इसी तरह हमारे महात्मा गांदी जी भी चांद जब लिखते लिखते जब उनको ने लालतन में किरसन हो जाता था तो वो भी बाहर चांदनी के रात में ही लाइट में ही पत्र लिखा करते थे जवाब लिखा करते थे तो देखे बचो चांद के ऊपर इसी चंदा मामा भी एक मैगजिन होया करता था जब हम चोटे थे आपके मामी को पापा को पूचने भी बोलते थे जिसमें अच्छे कहानिया चिटकुले और वगेरा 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 बहुत ही जेलचस पर किताब था यह चंदा मामा तो देखे इसके मतलब से अभी तक जो पड़े कितना चंदा मामा के बार पर कितना जानकरी प्राप्त हो रहा है देखे जब चोटे बच्चे र आत को नीन नहीं आती तो ममा किसके कहानि बात आती है? चानद को बाहर लेकर चंदा मामा को देखाकर लोरी गाती है, देखे तेलगु में भी है जान्यू है, जान्यू हैं उनके बारे में कहानी बताती है, लोरी सुनाती है और खाना किलाती है, ना देखो कितना सुन्द, what a beautiful scene it is, a mother which is consoling her child by telling the story or related to moon, she'll be showing and making a singing song and will make the baby to go to sleep. See how beautiful picture है, ma, अपने बेटे या बेटी को देखो, किस तरह लोरी सुगा कर, चांद को दिखा कर उसको नीद में सुला रही है, है ना, कितना मनोहर दृष्य होता है, हमारे दादा दादी, नानी नानी होने से भी वह ऐसा ही करते हैं, देखे, यह क्या है बच्चों, ताजमल, लो and the reflection we can see on the river, युमना, क्योंकि युमना नदी के तटपर ही है, ना, ताजमल, देखे, कितना मनोहर, कितना सुन्दर दृष्य है, ना, दिबारत के नहीं, विदेशों से भी आते हैं, इसको देखने के लिए, देखो चांद, अभी इस पोयम में आते हैं, तो बच्चों, एक ग्यारा, दस, ग्यारा सा, आपकी उमर की लड़की, चांद से पूछ रही है, इसको चांद, देखो, कविता इस परकार है, चांद से थोड़ी सी गपे, गोल है कूब मगर, अब तिरचे नजर आते हैं, जरा, अब पहने हुए कुल आकाश तारों जरा, सिर्फ मूँ खोले हुए है, अपना, देखो, कूब गोल है, कूब मगर, अब तिरचे नजर आते हैं, जरा, मतलब क्या है, अब तिरचे नजर आते हैं, जरा, मतलब क्या है, अब तिरचे नजर आते हैं, जरा, मतलब क्या है, अब तिरचे नजर आते हैं, जरा, मतलब क्या है, अब तिरचे न यहां पर लड़की पूछ रही है चांद से, एक ही देखो आकाश चांद के उपर से दिखाई परता है, कैसे मानो चांद ने आकाश के रूप पोशक पहन ली हो, तो the entire moon is where it is situated in the middle of the sky, how it is spread by, but Purnima के तो कैसे दिखता है Purnima के दिन, चांद को देखकर इतना खुश हो जाते हैं, कि चांद वो देखने से कैसे गोल गोल दिखाई देता है, पर कैसे दिखाई देता है, चांद ने तारों से जड़ा हुआ आकाश की वस्तर के रूप में पहन कर, अपने चारों और फैला हुआ है, मतलब वस्तर मेंने क्या है, ड् The dress is stronger, right? The Hair means what is stars. It has the dress made up of stars. Isn't it? The dress looks so beautiful. And what is it called? Suppose you see the look at the garra. To get it, it is an ordinary real. But how it looks beautiful when it is decorated with kundan? What not? Isn't it? If we paste on going, it looks mirrors, kundan, how? and small small what we can मोती उसके उपर लगाने से कितना सुंदर बढ़ता उसकी सुंदरता बढ़ जाती है उसी प्रकार जैसे हम कैसी तरह चमकीली चीजों से हम कैसे कपड़ों की सुंदरता बढ़ाती है उसी तरह आकाश किस से सुंदरता दिखरा ही दे रहा है नक्षत्रों से isn't it why because the stars will shine in a such a way that the sky बिना तरह देखो कैसा लिखता है आकाश अच्छा लगता है क्या इद्दम बिल्कुल सुंसा देखो अमावाशा के दिन क्या नहीं दिखाई देता है चांद नहीं दिखाई तो कैसे हम देख सकते हैं fun of darkness है नह तो आ加श की सुंधरता कभ बढदी है किस की वजले से आकाश की सुंधरता बढदी है तारों की वजले से in the t foto विच मैं किया होता है बच्छों claanad गोल सा cambodis यिस की वजले से आकाश की सुंधरता और बढ़ जाती है है नहीं इना यह तो और वोट बेजिए न सकते सम champions कि यह झालाए प्रेशैख समय क्पाश्ट प्रेशन अविग्थे अविग्श इस अविज रिंग हैं झाल